दोस्तों, आज की वीडियो होने वाली है काफी इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए जो excel सीख रहे हैं, यानी जिन्होंने excel सीखना है, excel लर्न कर रहे हैं, उन लोगों के लिए ये वीडियो काफी इंपॉर्टेंट है। और आज ये सवाल का जवाब मैं यहां देने वाला हूं। आज इस सवाल का जवाब मैं आपको देने वाला हूं कि आपको vba क्यों सीखना चाहिए और आपकी vba आपकी लाइफ कैसे चेंज कर सकता है और excel में आपको इसका क्या benefit मिलेगा। तो बहुत सारे लोग ये कहते हैं मुझसे कि भाई आप लोगों को जब excel आता है तो आप vba क्यों सीखें। तो अगर आप भी इसी समस्या में हैं और आपको समझ नहीं आ रहा कि आपको vba क्यों सीखना चाहिए और vba की इंपॉर्टेंस क्या है excel के अंदर, तो आज इस वीडियो में सारी क्लैरिफिकेशन मैं कर दूंगा और आपको पूरी जानकारी के साथ बताऊंगा कि क्या-क्या पॉइंट्स होते हैं, क्यों आपको सीखना चाहिए, कैसे सीखना चाहिए, सारी बातें करेंगे। तो वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है, प्लीज वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं, एक एक कॉन्सेप्ट को अच्छे से बारीकी से डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहला सवाल आप लोगों के मन में आता है कि डिफरेंस क्या है excel और vba के बीच में, आप इसे कंपेयर कैसे करें। तो इसका डिफरेंस आपको जानना जरूरी है पहला। दूसरा रीजन आपको यह जानना जरूरी है कि आपको vba अपने लिए सीखना है या अगर आपको excel आता है तो vba सीखने की जरूरत ही नहीं है। तो यह बात भी आप लोगों को समझ लेनी चाहिए। नेक्स्ट आपके दिमाग में यह सवाल आ रहा होगा कि vba किसको सीखना चाहिए, यह भी बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। नेक्स्ट आपके दिमाग में यह सवाल आ रहा होगा कि vba में क्या सीखना बहुत जरूरी है वरना जॉब में दिक्कत होगी, तो यह भी सवाल आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट आपको यह सवाल भी यहां पर समझ लेना चाहिए कि vba में किस काम को कर सकते हैं और इससे क्या फायदा होगा। तो excel में जितना भी काम आप लोग करते हैं यहां पर आपको vba की जरूरत पड़ जाती है। और कई बार आप लोग को vba को यूज कैसे करना है, excel और vba दोनों साथ में चलते हैं। अगर आप लोग excel में कोई भी काम कर रहे हैं और उसको करने के लिए आप vba का इस्तेमाल करें तो आपके लिए ज्यादा बेनिफिशियल होगा। देखिए, सबसे पहला सवाल आप लोगों के दिमाग में यह आता है कि vba क्यों सीखना चाहिए excel के अंदर। तो इस सवाल का जवाब यह है कि excel के अंदर vba सीखने से आपका काम ऑटोमेटिक हो जाएगा, यानी ऑटोमेशन में चला जाएगा। अब ये ऑटोमेशन क्या है इसे डीप में समझना है तो पहले ये जानना होगा कि vba और excel में डिफरेंस क्या है। excel की बात करें तो excel में आप अपना काम क्या-क्या करते हैं, डेटा एंट्री करते हैं, डेटा कैलकुलेशन करते हैं, डेटा एनालिसिस करते हैं, इतना ही काम आप अपने excel में करते हैं। लेकिन अगर मैं आपको बात करूं यहां पर vba अगर आप यूज कर लें तो आप उससे डेटा क्लीनिंग कर सकते हैं, डेटा कनेक्टिविटी कर सकते हैं। तो ये काम आपका vba कर सकता है, जिसे करने में काफी टाइम कंज्यूम होता है। अब मैं यहां पर डेटा क्लीनिंग की जो बात कर रहा हूं, ये पॉइंट क्या है जरा एक एग्जांपल से समझ सकते हैं आप लोग। लेट्स सी, इस डेटा सेट में डाल रखी है। अब अगर आप इसे मैन्युअली डिलीट करेंगे तो आपको बहुत टाइम कंज्यूम होगा, आप एक एक करके इसे डिलीट करेंगे तो टाइम तो बहुत ज्यादा लग जाएगा। तो excel को यूज करके ये काम पॉसिबल होता तो है, लेकिन बहुत मुश्किल हो जाता है और बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। सिमिलरली एक और एग्जांपल मैं आपको दे सकता हूं। मान लीजिए कि आपके पास 50 शीटें हैं और 50 शीटों का डेटा आपको एक शीट पर मर्ज करना है, तो क्या ये काम vba के थ्रू हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। चलिए मैं आपको एक बार दिखा देता हूं।
दोस्तों, आप देख सकते हैं मेरे पास एक फ़ाइल जिसके अंदर जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल इसका डेटा दिया हुआ है और आपको ये सारा डेटा एक शीट पर लाना है और within a second, within click करना है। ये आप अगर excel से करें तो इसे कॉपी पेस्ट से करेंगे, बहुत ज्यादा टाइम आपका कंज्यूम होगा। और अगर मैं vba के थ्रू से कर दूं तो यहां पर मुझे बटन बनाने का ऑप्शन मिलता है। जैसे ही मैं उस पर क्लिक करूंगा, आप देखिए विद इन अ सेकेंड मेरा पूरा डेटा इस शीट पर आ जाएगा। ये लीजिए, आप देख सकते हैं कि तीनों शीटों से डेटा जो है मैंने गेट डेटा वाली शीट पर ले आया और ये क्लिक से ही हो गया। तो है ना कमाल की चीज। तो ये चीज आपको जानना बहुत जरूरी है कि vba की इंपॉर्टेंस बढ़ जाती है जब आप इसे excel के साथ यूज करते हैं। अब एक बहुत बड़ा सवाल आप लोगों के सामने आता है, वो क्या है मैं आपको बता दूं। आपको vba किसके लिए सीखना है, अपने लिए या किसी और के लिए? जी हां, आपको ये vba अपने लिए तो नहीं सीखना है, मैं पहले ही बोल दूं, आप इसे अपने लिए कभी नहीं सीख रहे हैं। क्यों सर, तो फायदा क्या है इसका? मैं आपको बताता हूं। जैसे मान लीजिए कि आप लोग ऑफिस में काम कर रहे हैं और आपके किसी सीनियर मेंबर को या आपके बॉस को excel में कोई रिपोर्ट देखनी है या कुछ भी काम करना है या कोई ऐसा काम जो उसको करना नहीं आता, या आप ये कह सकते हैं कि आपके बॉस को जो भी आप एक्टिविटी कर रहे हैं वो आपको करनी नहीं आती या उसको फॉर्मूला नहीं आता, excel का कोई भी टिप्स उसको नहीं पता, उसको फॉर्मेटिंग का आइडिया नहीं है, उसे होम टैब में सारे टूल्स का आइडिया नहीं है, उसे नहीं पता कि होम टैब में बोल्ड कैसे करते हैं, उसे नहीं पता कि उसे हाईलाइट कैसे करते हैं, उसे नहीं पता कि रैप टेक्स्ट कैसे करते हैं, उसे नहीं पता कि फॉर्मूला क्या होता है, उसे नहीं पता फॉर्मूले में वी लुकअप कैसे लगाते हैं। तो ये सारी बातें उसे नहीं पता। तो आप क्या करेंगे, आप उसको उसके काम को आसान करने के लिए उसे सिर्फ एक बटन की फैसिलिटी देंगे, यानी सिर्फ वो बटन पे क्लिक करेगा और तुरंत उसका सारा काम हो जाएगा। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल दिखा सकता हूं। आप देखिए मैंने एक तरह की फॉर्मेटिंग कर रखी है, लेकिन ये फॉर्मेटिंग मैंने मैनुअली की है excel के थ्रू। लेकिन अगर बॉस के पास ऐसा डेटा आ जाता है और वो चाहता है ये फॉर्मेटिंग हो जाए, लेकिन मुझे नहीं पता कि बोल्ड कैसे करते हैं, मुझे नहीं पता ये बॉर्डर कैसे लगाते हैं, ये सारे फीचर्स मुझे नहीं पता, यानी कोई ऐसा बंदा जो excel को ऑपरेट कर रहा है और वो excel को नहीं चलाना चाहता, तो उसके लिए vba बहुत कमाल का औषधि होता है। जैसे एग्जांपल के लिए ये देखिए, यहां पर ये डेटा मैंने उसको दे रखा है और उस पर एक बटन दे दिया है फॉर्मेट द डेटा। इस पर क्लिक करते ही ये देखिए, वाओ क्या बात है। तो फॉर्मेट द डेटा पर उसने क्लिक किया और ये पूरा डेटा विद इन क्लिक सारा का सारा फॉर्मेट हो गया और उसी डेटा सेट में आ गया, उसी स्टाइल में आ गया जैसे कि फर्स्ट शीट पर डेटा पड़ा हुआ था। तो है ना कमाल की ट्रिक। यानी vba में आपके काम को ऑटोमेशन करने के काफी सारे बटन आप बना सकते हैं। जैसे इनवॉइसेस को सेव करने के लिए आप बटन दे सकते हैं, अपने बॉस को किसी भी काम को करने के लिए एक बटन दिया जा सकता है। दोस्तों आप देख रहे हैं मेरी स्क्रीन पर यहां पर एक कैलकुलेशन मैंने की हुई है। अब ये कैलकुलेशन आपको दिख तो रही है, लेकिन इसमें आपको एक इनवॉइस दिख रहा है किसी कंपनी का। अब ये किसी कंपनी का इनवॉइस है, इस कंपनी के इनवॉइस को आप चाहते हैं कि आप कस्टमर सोल्ड वाली शीट, ये किसी कंपनी का इनवॉइस है, आप चेक कर सकते हैं। इसमें मैं डिटेल्स को ब्लर कर रहा हूं फिलहाल, और आप देख सकते हैं इसी किसी कंपनी का इनवॉइस है, उसमें मैंने ये डिटेल्स एंटर कर दी है।
ठीक है, इसका प्राइस, इसका एचएसएन कोड, इसकी सारी डिटेल्स मैंने यहां पर एंटर कर दी हैं। अब फिलहाल मैं यहां पे क्या करूंगा, सिर्फ यहां सेव डेटा पे क्लिक करूंगा। जैसे ही सेव डेटा पे क्लिक करूंगा, ये जो रिपोर्ट है, ये जो डिटेल्स है, सारी की सारी मेरी सोल्ड कस्टमर लिस्ट वाली शीट पर चली जाएगी। ये देखिए यहां पर आ गई ना, ये सारी डिटेल्स आपकी सोल्ड कस्टमर वाली शीट पर आ जाएगी विद इन क्लिक। आपका ये सारा काम हो गया। और अगर आप इसे क्लियर करना चाहते हैं तो भैया यहां पर आपको न्यू इनवॉइस का एक ऑप्शन मिलता है, जिसपे आप क्लियर क्लिक करें तो तुरंत ही सारे इनवॉइस की डिटेल क्लियर हो गई और इनवॉइस नंबर भी चेंज हो गया। बोलिए अब आपका काम कितना आसान हो गया। यानी अब आप सिर्फ अपने बॉस को क्या कर सकते हैं, एक बटन फॉर्म करके दे सकते हैं और अब उसको इतना मेहनत करने की जरूरत नहीं है, इन सारी डिटेल्स को उसे सीखने की जरूरत नहीं है। उसे यह नहीं सीखना कि आपने यहां पर कौन सा फॉर्मूला लगाया, उसे यह नहीं सीखना कि इसमें कौन सा फॉर्मूला लगाया है, उसे यह नहीं सीखना कि भाई इसमें आपने कौन सा फॉर्मूला लगाया है। ये सारे बड़े बड़े फॉर्मूले उसे सिखाने की जरूरत नहीं है। आप लोगों को सिर्फ उसे एक शीट बनाकर देनी है जो एक ऑटोमेशन प्रोसेस फॉलो करती है। बात समझ में आई आप लोगों को? तो शायद आपको यह बात भी समझ में आ चुकी होगी कि vba किसको सीखना चाहिए। सीखना तो सभी को चाहिए क्योंकि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वर्क। अगर किसी को नहीं आता है वो काम, भाई excel चलाना नहीं आता है, तो आप उसको ये चीज बनाकर दे सकते हैं और इसके बदले में आप बहुत अच्छा पैसा चार्ज कर सकते हैं। जैसे ऑटोमेशन प्रोसेस के लिए आप अलग-अलग बटन बना सकते हैं। एक काम को ऑटोमेटिक चला दें तो भैया बटन के फॉर्म में जब वो बन जाएगा तो आपका काम तो ईजी हो ही जाएगा, है ना, कमाल की चीज। और अगर आप यहां पर इस तरह की डिटेल्स कुछ बना दें, इस तरह का इंफॉर्मेशन आप लोग दे दें अपने यूजर को, तो यूजर के लिए excel सीखना नहीं रहेगा और कोई भी बंदा उस excel शीट पर कोई भी काम कर सकता है। बस उसे बटन की जरूरत पड़ेगी, बस वो बटन आपको दे देने हैं बना के, और आप अच्छा पैसा, अच्छा, आ, चार्ज अपनी कंपनी से या अपने क्लाइंट से कर सकेंगे इस vba के थ्रू। अब vba में क्या सीखना बहुत जरूरी होता है ये बात भी आपको समझ लेनी चाहिए। अगर आपने नहीं सीखा तो जॉब में दिक्कत हो सकती है। तो ये बात मैंने आपको अभी बताई थी, तो इसके लिए मैं आपको बताऊं, देखो भाई आपको ऐसा काम जरूर कर लेना चाहिए vba से जो आपका बार-बार रिपीटेड वर्क है। जैसे कि आप देखिए ये टास्क जो मैंने अभी आपको करके दिया, ये आपका एक रिपीटेड वर्क है जो आपको रोज करना पड़ता है, किसी ना किसी फाइल पर रोज करना पड़ता है। तो अगर आप ये रिपीटेड टास्क को vba के थ्रू कर देंगे तो आपका वक्त बचेगा और आपका काम आसान हो जाएगा। यानी फॉर्मेटिंग के लिए vba इस्तेमाल करना बहुत जरूरी होगा अपने काम में। और अगर आप किसी, अगर आप किसी और को ये फाइल दे रहे हैं तो उसके लिए और भी बटन्स बनाकर दे दीजिए, जैसे न्यू इनवॉइस का मैंने आपको दिखाया, सेव इनवॉइस का, ऐसे ही बटन आप बनाकर अपने यूजर को दे सकते हैं और वो यूजर सिर्फ क्लिक के साथ अपने काम को आसान बना सकता है। और अब सवाल उठता है कि vba में किस काम को किया जा सकता है। vba में आप फॉर्मेटिंग कर सकते हैं, आप रिपोर्ट बना सकते हैं, आप क्लीनिंग कर सकते हैं, कोई भी डेटा आपको क्लीन करना पड़े, साफ करना पड़े, वो भी कर सकते हैं। यानी आप किसी भी तरह का काम vba के अंदर कर सकते हैं और विद इन अ क्लिक कर सकते हैं।
समझ रहे हैं आप? अपने काम को करने के लिए आपको इसे नहीं करना है। पहले ही मैं बता दूं, ये काम आप दूसरों के लिए कर रहे हैं जिनको excel चलाना नहीं आता और जिनको excel की एक भी नॉलेज नहीं है। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए एक और बंदा मैं ले सकता हूं, जैसे आपका एक डेटा एंट्री ऑपरेटर होता है जो कि नया नया बारहवीं पास आउट करके आता है और वो जॉब पर काम करता है, उसको excel की कुछ भी नॉलेज नहीं होती, तो उसे डेटा एंट्री मुझे करवानी है, तो मैं उसको एक ऐसी फाइल बना कर दूंगा जिस पे वो डेटा एंट्री करे और बटन क्लिक करते ही उसका काम हो जाए। उसे जीएसटी कैलकुलेशन नहीं आती तो क्लिक करे जीएसटी कैलकुलेशन हो जाए, उससे क्लिक करे ये सारी कैलकुलेशन हो जाए। अगर आपको ये पता हो कि vba का यूज एक्चुअली में कहां पर हुआ है, तो मैं आपको इसका एक बेस्ट एग्जांपल दे सकता हूं कि vba का एक्चुअल यूज आप लोगों ने अगर देखा हो तो पुराने आईटीआर फॉर्म्स आते थे और आज भी आते हैं शायद excel फॉर्मेट में। अगर आपने आईटीआर फॉर्म देखे हो तो आईटीआर फॉर्म में vba का बहुत गजब का इस्तेमाल हुआ था और जितने भी excel के फॉर्मेट में आने वाले फाइल्स होते हैं उन पे vba का इस्तेमाल होता ही होता है। अगर vba use होता है तो उनका काम ऑटोमेशन में पहुंच जाता है और यूजर से डेटा कलेक्ट करना इजी हो जाता है। लेट सपोज एक एग्जांपल मैं आपको और दे सकता हूं, जैसे कि मान लीजिए अगर आप लोगों ने देखा हो किसी वेबसाइट पर आप कोई डेटा पंच करते हैं, किसी वेबसाइट पर आप कोई एंट्री पास कर रहे हैं या आप किसी वेबसाइट पर अपना जीएसटी नंबर डाल रहे हैं और जीएसटी नंबर डालते ही आपकी सारी डिटेल्स फैच हो जाती हैं। जैसे कि इस वक्त टैली के अंदर हो रहा है ये फीचर भी आप लोग देख सकते हैं कि टैली में आप जीएसटी नंबर डालेंगे किसी भी पार्टी का और जैसे ही जीएसटी नंबर डालेंगे उसकी सारी डिटेल फैच हो जाएगी। ये एक नया फीचर इंट्रोड्यूस किया है, वैसे ही बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स ने कर रखा है। तो ये भी कैसे होता है, ये एक ऑटोमेशन प्रोसेस है जो हर सॉफ्टवेयर ने अपने अंदर इनबिल्ट कर रखा है। तो excel ने भी ये इनबिल्ट आपको दे रखा है, आप उससे करके बहुत आराम से अपने ऑटोमेशन प्रोसेस को कंटिन्यू कर सकते हैं। तो I think आपको vba की सारी जानकारी मिल चुकी होगी और आपको पता चल चुका होगा कि आपको vba क्यों सीखना चाहिए और आपको vba किस लिए यूज करना चाहिए अपने काम में। और अगर आपको पता चला वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज इसे लाइक करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नए कंटेंट के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए, सीखते रहिए guide of mad.